Good morning everyone kids English में आज हम लोग फिर से एक बार नाउन करेंगे। जैसे कि नाउन हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। नाउन क्या है? All naming words are called noun सभी नामों को हम नाउन बोलते हैं, चाहे वो किसी पर्सन का हो, प्लेस का हो, एनिमल का हो, थिंग्स का हो, फ्रूट्स का हो, वेजिटेबल का हो, किसी भी चीज का नेम हो, हम उसे क्या बोलते हैं? नाउन। और मैंने आपको होमवर्क में 15 नाउन राइट करने के लिए दिए थे, जिसमें आप अपने चाहे घर के जितने सामान हैं, आपके घर के लोग के नाम हैं, आपके जो आपको फ्रूट्स अच्छा लगता है, वेजिटेबल अच्छा चाहे उसका नाम है, चाहे आपके फ्रेंड का नेम है, या आप यहाँ घूमने जाते हो, जिस शहर में आप रहते हो, है ना, तो सभी का आपको नेम राइट करना था जो आपके दिमाग में आ जाए। तो आपने सब बच्चों ने 15 नाउन राइट किए होंगे कॉपी में और बड़ों से चेक भी करवा लिए होंगे। आज हम लोग नाउन को सेंटेंस में कैसे करेंगे, ठीक है, सेंटेंस में नाउन को कैसे करेंगे आज हम लोग ये सीखेंगे। Let us start. Underline the nouns. U N D E R, under L I N E line, underline the nouns. आपको नाउन को अंडरलाइन करना है। कैसे कैसे करेंगे? पहले हम लोग सेंटेंस को रीड करेंगे, फिर उसके बाद हमको देखना है इसमें हमको कौन कौन सा नाउन नजर आ रहा है, उसको हम क्या करेंगे, अंडरलाइन करेंगे। स्टार्ट करते हैं। Number one, T I N A Tina, L I V E S S, lives in R A N C H I Ranchi. Tina lives in Ranchi. Tina Ranchi में रहती है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि नाउन है? तो मैंने आपको बताया था ना, किसी भी पर्सन का नेम, चाहे वो गर्ल बॉय कोई भी हो, नेम हो, उसको उसको भी हम नाउन बोलते हैं। किसी प्लेस का भी नाउन हो, है ना, जगह का नेम, सिटी का नेम, उसको भी हम क्या बोलते हैं, नाउन। अब उसी नाउन को हमें अंडरलाइन करना है। जैसे इस सेंटेंस में अब धीरे धीरे रीड करेंगे, टीना लिव्स इन रांची। तो बेटा यहाँ पे टीना क्या है, एक गर्ल का नेम है, तो ये क्या हुआ, नाउन। लिव्स ये नहीं, इन ये भी नहीं, रांची, रांची भी क्या है, एक सिटी का नेम है, प्लेस का नेम है, तो ये भी क्या हो गया, नाउन। तो अब हमें क्या करना है, इनको अंडरलाइन करना है। जैसे हम क्या करेंगे, टीना को अंडरलाइन करेंगे और एक रांची को, तो ये दोनों क्या है, नाउन है। Okay, number two, Rishu, R I S H U, Rishu is a student, S T U D E N T, student. Student means विद्यार्थी। रिशु एक बॉय का नाम है, रिशु एक विद्यार्थी है, स्टूडेंट है। तो इसमें भी आपको देखना है कौन कौन सा नाउन है, कैसे देखेंगे। रिशु ये नाउन है, is a student विद्यार्थी, ये भी एक नाउन है, ठीक है। तो रिशु क्या है? नाउन, एंड स्टूडेंट क्या है? नाउन। ये दोनों क्या है? नाउन है। अब बेटा ये जरूरी भी नहीं है कि आपको हर सेंटेंस में टू टू नाउन्स मिलेंगे, हो सकता है किसी सेंटेंस में एक ही नाउन हो, सिंगल नाउन हो, उसी को अंडरलाइन करना है। इसलिए आपको ये नहीं सोचना है कि इसमें तो और कोई नाउन नहीं दिख रहा है, किसी भी वर्ड को आप अंडरलाइन कर दोगे, नो, ठीक है। पहले आपको समझना है। Number three, the cow is grazing, G R A Z I N G, grazing. Grazing होता है बेटा जैसे, जैसे काउ, गोट, बफलो, ये सब जैसे खुली जगह में, मैदान में कहीं पे भी घास उगी हुई होती है ना, उसको खाते हैं, उसको बोलते हैं ग्रेजिंग, ठीक है, चरना, घास चरना। The cow is grazing. इसमें आपको कौन कौन सा नाउन लग रहा है? The, no, cow. Cow क्या है? एक एनिमल का नेम है, नेम है ना, तो एनिमल का नेम है, तो इसको हम क्या करेंगे? अंडरलाइन करेंगे। Is grazing, इसमें कोई नहीं। Number four, a car has four wheels, W H double E L S, wheels. Wheels क्या होता है? गाड़ी का जो पहिया होता है उसको हम क्या बोलते हैं? व्हील। तो कार के कितने व्हील होते हैं? फोर, ठीक है, कार के चार पहिए होते हैं। तो इसमें आप देखना है कौन कौन सा नाउन है। धीरे धीरे अ कार, कार एक चीज का नेम हुआ, तो इसको हम अंडरलाइन करेंगे। हैज फोर व्हील्स, पहिया, तो ये भी, ये भी एक चीज का नेम हो गया, तो इसको भी हम क्या करेंगे? अंडरलाइन करेंगे। ये जो हम अंडरलाइन कर रहे हैं ये क्या है? नाउन है ना, ये नेमिंग वर्ड है, किसी ना किसी चीज का नेम है, चाहे बॉय का है, गर्ल का है, सिटी का है, है ना, तो जैसे एनिमल का है, एक चीज का नेम है, तो को, कोई भी नेम को हम अंडरलाइन कर रहे हैं। नेक्स्ट है number five, an elephant, E L E P H A N T, elephant is big. Elephant means हाथी बड़ा है, बिग मीन्स बड़ा। तो इसमें आपको कौन सा नाउन नजर आ रहा है? एन तो नहीं है, एलिफेंट। एलिफेंट क्या है? एक एनिमल का नेम है, तो इसको हम अंडरलाइन करेंगे।
is a big ठीक है? तो इसमें हमको एक ही अंडरलाइन करने के लिए था। Noun number six Rohan R O H A N Rohan has a cat Rohan कौन है? एक बॉय का नेम है। हैज़ अ कैट रोहन के पास एक कैट है। तो कैट भी एक एनिमल का नेम हो गया। तो इसमें कितने नाउन है? टू रोहन एंड कैट हम रोहन को अंडरलाइन करेंगे और कैट को भी अंडरलाइन करेंगे। ओके और नेक्स्ट है Simi S I M I Simi goes to school S C H W L school Simi school जाती है। अब इसमें कौन कौन सा नाउन है? सिमी एक गर्ल का नेम है। गोज टू तो कोई कोई नहीं ना है। तो नेक्स्ट है स्कूल स्कूल में जहाँ आप पढ़ने आते हो ये एक प्लेस का नेम है। तो इसको भी हम अंडरलाइन करेंगे सिमी एंड स्कूल ठीक है बेटा? ये बहुत इजी है, आप सेंटेंस में एक एक वर्ड को ध्यान से देखते और रीड करते जाओगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा नाउन है। नंबर एट रिया, एक गर्ल का नेम है वांट्स अ ड्रेस रिया को क्या चाहिए? एक ड्रेस चाहिए, ठीक है? तो इसमें कौन कौन सा नाउन है? रिया एक गर्ल का नेम है, इसको अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट है ड्रेस ड्रेस को भी हम अंडरलाइन करेंगे। ये भी नाउन है। नंबर नाइन में है। My mother was at home मेरी माँ घर पे थी। ठीक है? तो इसमें आपको कौन कौन सा नाउन नज़र आ रहा है? इसमें हम किसको अंडरलाइन करेंगे? मदर तो मैंने बताया था ना, कोई भी person mother father grand mother grand father कोई भी हो, उस, वो भी क्या है? नाउन है। और इसमें और कौन सा नाउन है? होम। होम जहाँ पे हम रहते हैं, एक प्लेस का नेम हुआ तो इसको भी हम अंडरलाइन करेंगे। Number ten it is a tall tree यह एक लंबा पेड़ है। ठीक है तो टॉल मीन्स लंबा एंड ट्री मीन्स पेड़। तो इसमें आपको क्या it is a tall tree इसमें हमको सिर्फ़ ट्री नाउन लग रहा है, इसको हम अंडरलाइन करते हैं। ठीक है बच्चों? तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको सेंटेंस में भी नाउन को पहचानना आ जाएगा, है ना? तो ऐसे बच्चों को सर्कल करना बहुत अच्छा लगता है है ना? इसलिए मैंने होमवर्क में आपको नाउन को सर्कल करना, जैसे मैंने अंडरलाइन किया है ना तो आप लोग उसको सर्कल करोगे। देखते हैं।
यहाँ पे encircle the nouns. Number one, Anita has a cat. तो इसमें आप पहचान लोगे कि कौन कौन सा नाउन है। इसमें अनीता और कैट दोनों को ऐसे राउंड सर्कल बना लेना है, ठीक है। Number two, Anu is my friend. Anu भी क्या है? नाउन है और फ्रेंड भी नाउन है। नेक्स्ट है number three, India is a great country. India and country, ठीक है बेटा। तो ऐसे ही नंबर फोर में my father is a doctor, इसमें भी आपको देख लेना है रीड करके। नंबर फाइव में the cow gives us milk, इसमें आपको कौन कौन सा नाउन लग रहा है तो उसको क्या करना है, सर्कल कर लेना है। Number six, the boys are playing, ठीक है। Number seven, I like mango, इसमें आपको कौन सा नाउन नजर आएगा उसको आपको सर्कल कर लेना है और घर में अपने बड़ों से चेक करवा लेना है। Okay, that is all.